बहुत बार आपने टीचर्स को, प्रोफेसर्स को या एक्सपर्ट्स को ये कहते हुए सुना होगा कि Wikipedia का यूज़ ना करें, क्योंकि Wikipedia पे जो इन्फॉर्मेशन होती है वो कोई बहुत ही ज़्यादा रिलायबल सोर्स नहीं होती। तो कई बार ऐसा होता है Wikipedia पे किसी पर्सन के बारे में, कंपनी या कंट्री के बारे में ऐसा कंटेंट लिखा होता है जो कि काफ़ी बायस्ड होता है। और ऐसा ही केस अभी रिसेंटली देखने को मिला है जहां पे Wikipedia के ANI, जिसे Asian News इंटरनेशनल कहते हैं, इसके Wikipedia के पेज के ऊपर काफी ऑब्जेक्शनेबल चीजें लिखी गई हैं। आप यहाँ पे क्लियरली पढ़ सकते हो। ANI has been accused of having served as the propaganda tool for the incumbent central government, distributing material from the vast network of fake news website and misreporting events on the multiple occasions. So हुआ यह कि ANI ने Wikipedia के अगेंस्ट में कोर्ट में अभी एक केस फाइल किया है और दो करोड़ रुपए का कंपनसेशन मांगा है। साथ के साथ यह भी कहा है कि इस पोस्ट को यहां से हटाएं और एक अपोलॉजी लेटर भी लिखें। सो ANI का यह कहना है कि भाई जितनी भी इंफॉर्मेशन यहां पे लिखी गई है पूरी तरह से फॉल्स है, डिफेमेटरी है, उसकी रेपुटेशन को नुकसान पहुंचाती है, उसकी जो गुडविल है पब्लिक में, जो समाज में उसका गुडविल है उसको टार्निश करती है, उसकी क्रेडिबिलिटी के ऊपर सवाल खड़ा करती है। और यह जो कंटेंट लिखा गया है इसके पीछे कोई भी फैक्चुअल प्रूफ नहीं है। देखिए, यू नो वेरी वेल कि Wikipedia खुद से कोई कंटेंट प्रोड्यूस नहीं करता है। बेसिकली Wikipedia एक ऑनलाइन एनसाइक्लोपीडिया जैसा है, दुनिया भर से बहुत सारे लोग यहाँ पे कंटेंट को डाल सकते हैं, कंटेंट को एडिट कर सकते हैं। Wikipedia कोई प्रॉफिट बनाने वाली कंपनी नहीं है, ये एक ओपन सोर्स बेसिकली प्लेटफॉर्म होता है। देखिए, ऐसा नहीं है कि Wikipedia के ऊपर आप और मैं कुछ भी एडिट कर सकते हैं। जो हाई प्रोफाइल कंपनीज होती हैं, पर्सनालिटीज होती हैं, उनके Wikipedia पे जो पेज होते हैं उनको एडिट करने के लिए, उसके अंदर इंफॉर्मेशन ऐड करने के लिए, हटाने के लिए बहुत ही ज्यादा टॉप लेवल के एडिटर्स को हायर किया जाता है। अब ये कौन होते हैं किसी को नहीं पता है। सो, अभी ANI ने जो Wikipedia के अगेंस्ट में केस फाइल किया है तो कौन-कौन से प्रोविजंस हैं जो Wikipedia के अगेंस्ट में लगाए गए हैं। हमारे पास यहां सबसे पहले आता है आईटी एक्ट 2000, जो इंटरमीडियरीज को लायबल डिक्लेयर करता है। सो इंटरमीडियरीज कौन होते हैं? आईटी एक्ट 2000 इसको भी डिफाइन करता है, कहता है any person who on the behalf of another person receives, stores और transmit that message और provides any service with respect to that message. तो बेसिकली क्या होता है, ये डाकिए जैसा होता है। आपने कोई मैसेज क्रिएट किया, कोई मैसेज लिखा, उसने आपको मुझे दिया, मैंने उसको आगे फॉरवर्ड कर दिया, तो मैंने उस मैसेज को जनरेट नहीं किया, मैंने उस मैसेज को मॉडिफाई नहीं किया, मैं सिर्फ एक प्लेटफॉर्म हूं, मैं सिर्फ एक मीडियम हूं उस मैसेज को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने का। तो बेसिकली Wikipedia भी ऐसा ही होता है। Wikipedia पे हजारों लोग दुनिया भर से कंटेंट को जनरेट करते हैं। Wikipedia एक प्लेटफॉर्म होता है, इस प्लेटफॉर्म का यूज करके बहुत सारे लोग इसको पढ़ते हैं। Wikipedia ये मैसेज को, कंटेंट को जनरेट नहीं करता है, इसीलिए Wikipedia एक इंटरमीडियरी है। अब सवाल ये उठता है कि क्या आप इन इंटरमीडियरीज के अगेंस्ट में केस कर सकते हो क्या? उसके लिए आपको समझना पड़ेगा Section 79 ऑफ आईटी एक्ट जो सेफ हार्बर की बात करता है, मतलब ऐसा कोई इंटरमीडियरीज, ऐसा कोई प्लेटफॉर्म जिसको सेफ हार्बर डिक्लेयर किया गया है, आप उसके अगेंस्ट में केस नहीं कर सकते। अब ये सेफ हार्बर क्या होता है? बेसिकली आप ये समझ लीजिए कि जैसे एक रेलवे प्लेटफॉर्म है, रेलवे प्लेटफॉर्म के ऊपर दो लोग खड़े हुए हैं, वो दोनों आपस में लड़ाई कर रहे हैं, दोनों ट्रेन का वेट कर रहे थे, किसी वजह से उनके बीच में झगड़ा हो गया। अब जब केस होगा तो क्या वो रेलवे के अगेंस्ट में होगा या दो आदमियों के अगेंस्ट में होगा? सीधी सी बात है, दो आदमी लड़ रहे हैं वो उसके अगेंस्ट में होगा, रेलवे प्लेटफॉर्म का उसमें कोई कसूर नहीं है। उसी तरह से जो सोशल मीडिया वेबसाइट है, जैसे इंस्टाग्राम है, फेसबुक है, जो भी है, इन पे जो भी कंटेंट जनरेट होता है उनमें ये प्लेटफॉर्म का कोई हाथ नहीं होता है, क्योंकि ना उसको वो क्रिएट करते, ना उसको वो सेंड करते, किसको जाएगा वो कुछ डिसाइड नहीं करते हैं। ये कंटेंट लोगों के द्वारा जनरेट किया जाता है। ये जो इंटरमीडियरीज हैं सोशल मीडिया, ये सिर्फ एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करवा रहे हैं, इसीलिए इनको सेफ हार्बर का यहाँ पे स्टेटस मिला हुआ है और आप इनके खिलाफ केस नहीं कर सकते for a content which is not generated by these platforms. लेकिन ऐसा भी नहीं है कि ये प्लेटफॉर्म पूरी तरह से 100% सिक्योर होते हैं। कुछ केसेस में जैसे अगर वो कंटेंट के अंदर कुछ छेड़खानी करते हैं, उसको मॉडिफिकेशन करते हैं, या फिर कुछ बहुत ऑब्जेक्शनेबल कंटेंट है, गवर्नमेंट ने या कोर्ट ने बोला उनको हटाने के लिए और उन्होंने नहीं हटाया, उस केस में उनको ये प्रोटेक्शन नहीं दी गई है। उसके अलावा दो साल पहले गवर्नमेंट ने intermediary guidelines and the digital media ethics code लेके आए थे, जिसमें यह कहा गया था भाई जो बड़ी बड़ी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, जो यूरोप में बेस्ड है, अमेरिका में बेस्ड है, वो वहां पे बेस्ड नहीं रह सकती। इंडिया के अंदर भी उनको अपनी प्रेजेंस दिखानी पड़ेगी फिजिकल फॉर्म में। उनका एक यहाँ पे ऑफिस होना चाहिए, एक कॉन्टैक्ट पर्सन होना चाहिए, एक ग्रीवेंस मैकेनिज्म ऑफिसर होना चाहिए। अगर कोई कंप्लेंट आई है तो भैया उस कंप्लेंट के ऊपर क्या काम किया गया है आप वो बताइए। ये सब चीजें की जाएंगी। अगर कोई प्लेटफॉर्म ये नहीं करता है तो उसको सेफ हार्बर के अंडर में प्रोटेक्शन नहीं दिया जाएगा। ऐसा भी नहीं है कि Wikipedia कोई कंट्रोवर्सी से अनटच रहा है। इवन Wikipedia के को फाउंडर ने कुछ साल पहले ये एक स्टेटमेंट दिया था कि Wikipedia काफी बायस्ड हो चुका है, जिस पर्पस के लिए इसको बनाया गया था वो पर्पस फुलफिल नहीं कर रहा है। बहुत सारी चीजों को लेकर कंट्रोवर्सी रहती है। इवन जो टेस्ला का जो Wikipedia पेज है उसके ऊपर भी काफी ऑब्जेक्शनेबल चीजें लिखी हुई हैं और इलोन मस्क ने इसको कई बार बोला है। कई सारी कंपनीज के अगेंस्ट में ऐसा होता है। कुछ साल पहले इंडिया में जब दिल्ली में राइट्स हुए थे, वहां पे भी बहुत बायस्ड काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन दिया गया था Wikipedia के ऊपर, जिसको अब तक हटाया नहीं गया है। तो Wikipedia किस तरह से काम करता है, कौन इसको एडिट करता है, इसके बारे में कुछ खास किसी को ज्यादा जानकारी है नहीं। लेकिन हाँ, एक बात पक्की है, बहुत सारे आरोप ऐसे लगे हैं जिसमें देखा गया है कि Wikipedia काफी बायस्ड कंटेंट अपने प्लेटफॉर्म पर रखता है। तो क्या इंडिया में पहले भी Wikipedia के अगेंस्ट में केस हुआ है? बिल्कुल हुआ है। 2022 के अंदर आयुर्वेदिक मेडिसिन मैन्युफैक्चर ऑर्गेनाइजेशन ने Wikipedia के अगेंस्ट में केस किया था और उन्होंने कहा था कि साहब इनके बारे में जो Wikipedia पे इंफॉर्मेशन है वो डिफेमेटरी है। कोर्ट ने क्या कहा? कोर्ट ने कुछ नहीं कहा। कोर्ट ने कहा कि आप Wikipedia से जो है वो कॉन्टैक्ट कीजिए, आप खुद उस कंटेंट को हटा सकते हो, आप नहीं हटाओगे तो Wikipedia जो भी रेमेडीज़ लेती है आप वो ले लीजिए। तो इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने कोई खास रिस्पॉन्स नहीं दिया था। और इस केस में भी ANI वाले केस में भी ऐसा हो सकता है कि Wikipedia के अगेंस्ट में कोई खास एक्शन नहीं लिया जाए, क्योंकि कोर्ट ने का ये मानना है कि जो कंपनीज हैं, ये जो भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो बेसिकली उनका एक अपना ओपिनियन हो सकता है। और हाँ, अगर केस होगा तो कैसे होगा, वो डिफेमेशन केस लगेगा, कंपनसेशन होगा कि नहीं होगा, वो तो खैर कोर्ट के बाद ही पता चलेगा। लेकिन हाँ, अगर एक बार यहाँ पे कोई फैसला आ जाता है, वैसे इंडिया में केस चलते ही रहते हैं आठ आठ दस दस साल, ये बड़ा मिसयूज़ करती हैं कंपनी इन सब चीज़ों को। लेट्स सी आगे क्या होता है। लेकिन एक बार अगर ये हो जाता है तो ये एक बेसिकली डोर ओपन कर देगा। बहुत सारी और भी ऐसी कंपनी हो सकती है, पर्सन हो सकते हैं जो Wikipedia के अगेंस्ट में जाएंगे और इस तरह की चीज़ें डिमांड कर सकते हैं। लेट्स सी इसमें आगे क्या होगा, वो तो जुडिशरी डिसाइड करेगी। लेकिन इस कंटेंट के लिए इतना ही। थैंक यू, जय हिंद।